फ्रेंड्स, अगर wife के साथ किसी प्रकार की क्रूअल्टी होती है या जो wife है वो किसी कारण से अपने पति से दूर जाकर रह रही है, तो ऐसी स्थिति में जो पत्नी होती है अपने पति के खिलाफ मेंनटेनेंस का केस फाइल कर देती है और पत्नी यहाँ पर हकदार भी होती है कि वो अपने पति से यहाँ पर मेंनटेनेंस ले सकती है। पत्नी पत्नी जो होती है अपने लिए और अपने अगर बच्चे हों तो बच्चों के लिए जो है मेंनटेनेंस अपने पति से क्लेम कर सकती है। लेकिन फ्रेंड्स, होता क्या है, पत्नी यहाँ पर क्या करती है, जो wife होती है यहाँ पर क्या करती है कि वो सेक्शन 125 crpc में भी मेंनटेनेंस की मांग कर लेती है और अगर कोई Divorce केस चल रहा है या सेक्शन 9 का केस चल रहा है तो उसमें भी वो सेक्शन 24 की एप्लीकेशन लगाकर मेंनटेनेंस की मांग कर लेती है और वो DV Act के तहत भी क्या करती है, मेंनटेनेंस की मांग कर लेती है। यानी कि wife को जितने भी ऑप्शन मिलते हैं, जितने भी रास्ते मिलते हैं, वो हर एक केस में मेंनटेनेंस की मांग कर लेती है। फ्रेंड्स, अभी जो सवाल है वो ये है, क्या wife को जो मेंनटेनेंस हर एक केस में मिलेगी या wife को जो मेंनटेनेंस है वो एक ही केस में मिलेगी? फ्रेंड्स, होता क्या है कि अगर wife किसी एक भी केस में मेंनटेनेंस ले रही है, मान लीजिए कि जो wife है वो सेक्शन 125 crpc में मेंनटेनेंस ले रही है ऑलरेडी, अगर वो किसी अन्य केस में मेंनटेनेंस की मांग करती है तो कोर्ट ये देखता है कि wife जो है वो ऑलरेडी इस केस में जो है मेंनटेनेंस ले रही है, तो, तो उसके हिसाब से जो है मेंनटेनेंस की अमाउंट एडजस्ट करते हुए कोर्ट यहाँ पर देखती है कि wife को कुछ एडिशनल वहाँ पर जो मेंनटेनेंस है वो मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, जिस Judgement के बारे में मैं आज बात करने जा रहा हूँ उस केस में क्या हुआ कि wife को दोनों केसों में ही मेंनटेनेंस बांध दी गई और wife दोनों ही केसों में मेंनटेनेंस लेने लग गई। यानी कि कैसे जो पति है यहाँ पर वो दोनों केसों में अपनी wife को मेंनटेनेंस देने लगा। क्या थे पूरे फैक्ट, Judgement के पूरे फैक्ट क्या थे, इसे जानने के लिए फ्रेंड्स आप वीडियो को अंत तक देखते रहे बिना स्किप किए हुए। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, उसे एक बार क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो उसके बारे में जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाए। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, आज के केस में क्या था कि wife ने सेक्शन 125 crpc के तहत कोर्ट में पिटीशन लगाई कि उसे अपने पति से मेंनटेनेंस दिलवाई जाए। उसने अपने अलावा उसके तो बच्चे भी थे, बच्चों के लिए भी कोर्ट से मेंनटेनेंस की मांग की। तो यहाँ पे कोर्ट ने क्या किया, wife को मेंनटेनेंस बांध दी पंद्रह सौ रुपया पर मंथ और दो बच्चे थे, बच्चों की भी हज़ार हज़ार रुपया मेंनटेनेंस बांध दी पर मंथ, यानी कि टोटल हो गया फ्रेंड्स पैंतीस सौ रुपये पर मंथ wife को मेंनटेनेंस बांध दी, यानी कि जो Husband है वो थर्टी फाइव हंड्रेड अपनी wife को मेंनटेनेंस यहाँ पे पे करेगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा Divorce केस में भी पत्नी ने सेक्शन 24 की एप्लीकेशन लगाकर कोर्ट से मेंनटेनेंस की मांग की और जो 24 की एप्लीकेशन लगाई थी wife ने Divorce केस में, कोर्ट ने यहाँ पर पत्नी को मेंनटेनेंस बांध दी पच्चीस सौ रुपये पर मंथ। इसके अलावा फ्रेंड्स छः हज़ार रुपया लिटिगेशन एक्सपेंसेस और और सौ रुपया ट्रैवल एक्सपेंसेस, यानी कि जब भी पत्नी तारीख पे आएगी, कोर्ट की हियरिंग पे आएगी, तो जो सौ रुपये है वो पति जो है ट्रैवल एक्सपेंसेस अपनी पत्नी को पे करेगा। वो फ्रेंड्स Husband इसके खिलाफ हाई कोर्ट में गया और उसने जाके कोर्ट में ये बताया कि पत्नी जो है ऑलरेडी 125 crpc में मेंनटेनेंस ले रही है और उसने जो 24 की एप्लीकेशन लगा दी Divorce केस में, उसके तहत भी उसे मेंनटेनेंस मिलने लगी है, यानी कि मेंनटेनेंस कोर्ट ने बांध दी है।
जो Divorce केस में सेक्शन 24 की एप्लीकेशन लगाई है, उसमें wife ने डिस्क्लोज नहीं किया है कि वो ऑलरेडी 125 crpc में मेंनटेनेंस ले रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट की जो एक लैंडमार्क Judgement थी रजनीश वर्सेस नेहा, उसको संज्ञान में लिया और कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा कि जो पत्नी है वो अलग अलग केसों में मेंनटेनेंस की मांग कर सकती है। पत्नी का राइट है कि वो अलग अलग केसों में मेंनटेनेंस की मांग कर सकती है, लेकिन पति को जो है हर एक केस में मेंनटेनेंस देनी पड़े ये भी सही नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या था, जैसे कि पति ने बताया कि जो wife ने है वो सेक्शन 24 के एप्लीकेशन में ये नहीं बताया कि वो ऑलरेडी 125 crpc में ऑलरेडी मेंनटेनेंस ले रही है। तो कोर्ट ने ये तो कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा कि अगर पत्नी ने यहाँ पर डिस्क्लोज नहीं किया कि वो ऑलरेडी मेंनटेनेंस ले रही है, तो पति ने भी यहाँ पर कौन सा कोर्ट को बताया कि वो ऑलरेडी 125 crpc में मेंनटेनेंस ले रही है। जब wife ने Divorce केस में 24 की एप्लीकेशन लगाई थी तो उस समय पति को बताना चाहिए था कि जो wife है वो ऑलरेडी मेंनटेनेंस ले रही है 125 crpc में। ऐसे अगर wife ने नहीं बताया तो यहाँ पर पति ने भी नहीं बताया कोर्ट को, तो यहाँ पर कोर्ट को पता कैसे लगेगा कि जो wife है वो ऑलरेडी मेंनटेनेंस ले रही है। तो कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा कि जो wife ऑलरेडी 3500 की मेंनटेनेंस ले रही है और जो पच्चीस सौ रुपया उसे अलग से मेंनटेनेंस लगी है सेक्शन 24 की एप्लीकेशन के तहत, वो भी उसे पति को पे करना पड़ेगा। यानी कि टोटल अमाउंट होगी फ्रेंड्स यहाँ पर पैंतीस सौ one twenty five C R P C में और पच्चीस सौ रुपया सेक्शन चौबीस की एप्लीकेशन के तहत, यानी जो wife है वो यहाँ पर छः हज़ार रुपया मेंनटेनेंस अपने पति से यहाँ पर ले गई। तो इस प्रकार जो पति है उसे दोनों ही केसों में अपनी पत्नी को मेंनटेनेंस यहाँ पर देनी पड़ी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर छोटी सी गलती जो पति ने की कि उस कि पति ने जो है वो बताया नहीं Divorce केस में, जब wife ने एप्लीकेशन लगाई थी 24 की कि जो उसकी wife है वो ऑलरेडी 125 crpc में मेंनटेनेंस ले रही है, तो एक छोटी सी गलती के कारण पति को जो है यहाँ पर दोनों केस में मेंनटेनेंस देनी पड़ी। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए भी है, अगर आपकी जो wife है वो एक केस में ऑलरेडी मेंनटेनेंस ले रही है और वो अन्य किसी केस में भी मेंनटेनेंस की मांग करती है, तो आपका जो वकील है वो कोर्ट में बताएगा कि आपकी जो पत्नी है वो ऑलरेडी इस केस में मेंनटेनेंस ले रही है और वो इतनी मेंनटेनेंस यहाँ पे ले रही है। तो कोर्ट यहाँ पर देखेगा कि दूसरे केस में जो है पत्नी को एडजस्ट करते हुए कुछ अन्य मेंनटेनेंस की वहाँ पे हकदार है या उसे दूसरे केस में मेंनटेनेंस यहाँ पे नहीं मिलनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी मदद मिली होगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलिएगा। जल्दी मिलता हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक दीजिए मुझे इजाज़त, धन्यवाद।